हम बात कर रहे हैं NCC की आज के दिन की बात करें तो चोटे मोटे आपसाइट के साथ इस्टॉक ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है हमने पहले वीडियो बनाए थी उसमें डिसकस किया था कि स्टॉक 250 के लेवल को ब्रेक आट कर सकता है दिसकस किया था है लास्त टेडिंग डे में हमको तू सिकस्टी तक का जम दिका था और वीडियो वीडियो इस्टॉक ने जो टू बरेक आट कर सकता है और तारगेट के तो पर 264 और 270 के लेवल को डिसकस किया था और हम देख सकते हैं इस टॉक ने जो आज के दिन एक्जेक्टि 264 के लेवल से हमको rejection दिखा है 264 का लेवल महां से हमको गिरावट देखने के लिए मिले selling देखने के लिए मिले हमारा जो पहला target हमको hit होते हुए नजर आ रहा है अब stock जहां trade कर रहा है इस वक्त हमको last trading damage जिस जगा पर closing दी थी 254 के ओपर उसकी के ओपर stock up trade होता हुए नजर आ रहा है बड़ा selling हमको यहाँ देखने के लिए नहीं मिले रहा NCC में NCC लगातार हमको higher आ रहा है पैटन बताते आ रहा है लगातार तेजी हमको NCC में देखने के लिए मिले है तो वह इसे condition में NCC यहाँ से हमको और तेजी बता सकता है NCC के target यहाँ से और उपर हमको नजर आ रहे हैं जिस तरह से chart pattern भी बन रहा है breakout के चांद ज्यादा बनते हैं नजर आ रहे है support level को अगर discuss करें तो जहाँ stock trade हो रहा है 254 का level immediate support का काम करेगा इसको breakdown कर जाता है तो next support 250 का level और 240 का level जहाँ से हमको लगातार बड़ी buying बड़ा jump देखने के लिए मिला था 254 का level जो है sorry 240 का जो level है तगड़े और immediate support का role play करेगा अगर target को discuss करें तो immediate target आप यहाँ से again 260 इसको break out कर गया तो 264, 265 का level जहाँ से stock ने rejection दिखाई है एक अब तगड़े resistance का काम करने वाला है लेकिन जिस तरह से chart pattern बन रहा हाय आ रहा है उस according इसका यह जो हाय ओ भी break out होता हुआ नजार आ सकता है 264, 265 के break out के बाद आगला target 270 और NCC में हमको 280 तक के भी target short term में ही देखने के लिए मिल सकते है वीडियो जो education purpose के लिए कोई बाइसे लिए hold की सला नहीं है